नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर है तो वीडियो को पूरा देखने का मैं आपको बताऊंगा इस video में कि अपने Instagram ka link अपने youtube channel me kaise add करोगे, यानी कि अपने youtube channel में अपना Instagram ka link कैसे जोड़ोगे। तो दोस्तों चलिए हम इस वीडियो को देख ही लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे तो उसके बाद में यहाँ ऊपर हम टाइप करेंगे यूट्यूब डॉट कॉम। उसके बाद में हम इसको सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद में आपका यूट्यूब यहाँ पे ओपन हो जाएगा क्रोम ब्राउज़र में इस प्रकार से। तो अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, राइट साइड कोने में ये तीन बिंदु दिखाई दे रही है, उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर लेना है। से ओपन हो जाएगा क्रोम ब्राउज़र में डेस्क साइट मोड में, एकदम कंप्यूटर के जैसे। तो चलिए इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। तो उसके बाद में यहाँ पे आपको क्या करना है, राइट साइड कोने में तीन बिंदु के नीचे अगर आपने यूट्यूब चैनल बना रखा है तो उसका लोगो दिखाई देगा, तो उस लोगो पे क्लिक करना है अपने चैनल का। तो यहाँ पे आपको your channel लिखा हुआ मिल रहा है सबसे ऊपर, उस पर क्लिक कर लेना है। उस पर क्लिक करने के बाद में आपका चैनल यहाँ पे इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। तो उसके बाद में अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करना है। तो हमने क्लिक कर लिया है। तो अभी ये क्रोम ब्राउज़र में वाई टी स्टूडियो ओपन हो जाएगा डेस्क साइट मोड में। तो अभी ये ओपन हो रहा है। तो अभी ये ओपन हो गया है दोस्तों। अभी यहाँ पे आपको यहाँ पे देख लीजिए, सबसे नीचे ये लाइन दिखाई दे रहा है, इसके नीचे यहाँ पे आपको ये सितारा वाला पेंसिल दिखाई दे रहा है। इस सितारे वाले पेंसिल पे क्लिक कर लेना है। तो उसके बाद में यहाँ सबसे ऊपर आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है चैनल कस्टमाइजेशन। उसके बाद में यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है लाइट, लाइट के आगे लिखा हुआ है ब्रांडिंग, ब्रांडिंग के आगे लिखा हुआ है इन्फो। तो आपको इन्फो पे क्लिक कर लेना है। इन्फो पे क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से ओपन हो जाएगा आपके सामने पेज। तो यहाँ पे दोस्तों अभी क्या करना है, आपको अपने Instagram ka link add करना है। तो यहाँ पे आपको सबसे नीचे डिलीट के नीचे ऐड लिंक लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, प्लस ऐड लिंक है। तो चलिए हम उस पर क्लिक कर देते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद में ये बॉक्स लाल में लिखा हुआ है लिंक का टाइटल रिक्वायर्ड, उसके नीचे लिखा हुआ इंटर ये टाइटल। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे हम क्या करेंगे, Instagram का नाम लिख देंगे। ठीक है, Instagram का हम नाम लिख देते हैं। तो चलिए हम नाम लिख देते हैं। अभी ये हमने नाम लिख दिया है। अभी हमको लिंक ऐड करना है, तो हम आगे वाले बॉक्स में लिंक ऐड करेंगे। और दोस्तों यहाँ से आप फेसबुक का या ट्विटर का या किसी भी आपका सोशल मीडिया है उसका लिंक यहाँ तीन से चार आप ऐड कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं। अभी हम जाएंगे बैक, तो हम इसको पूरा बैक कर देते हैं। बैक करने के बाद में हम क्या करेंगे, अपना Instagram ओपन कर लेंगे। अगर आपका Instagram बना हुआ है तो आप बना नहीं बना हुआ है तो बना लीजिए। तो हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है हमारा Instagram ओपन। यहाँ पे आपको नीचे राइट साइड कोने में अपना प्रोफाइल दिखाई देगा Instagram का, तो उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको तीन लाइन दिखाई दे रही है राइट साइड कोने में, तो हम उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे इस प्रकार को से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, क्यू आर कोड पे क्लिक कर लेना है। क्यू आर पे कोड पे क्लिक करोगे तो इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब राइट साइड कोने में ये सेंडिंग वाला ये दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा पेज। अभी ये ओपन हो गया। अब यहाँ से फेसबुक, व्हाट्सअप या किधर भी आप उसको सेंड कर सकते हो। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेव करेंगे। सेव करने के लिए नोट्स पे लिख, नोट्स है तो हम यहाँ नोट्स पे क्लिक करेंगे। अभी क्लिक करने के बाद में आगे वाला पेज इस प्रकार से ओपन हो गया। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, देखे follow me one Instagram user name, और ये आ गया मेरा ये Instagram का लिंक भी आ गया है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में जो ये है इसको हम हटा देंगे, जो क्वेश्चन मार्क है वहाँ तक का हम हटा देंगे, पूरा इसको डिलीट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में हम इसको क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे। तो चलिए हम इसको कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद में हम क्या करेंगे, अब पूरा बैक चले जाएंगे। बैक जाने के बाद में हम कहाँ थे वहीं पे चले जाएंगे। अपना क्रोम ब्राउज़र में ओपन किया था अपना यूट्यूब चैनल को, तो हम वहीं पे आ गए। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये आप Instagram नाम डाला था ना, उसके आगे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है U R L required required, उसके नीचे इंटर ये यू आर एल, तो यहाँ पे हम उसको पेस्ट कर देंगे लिंक को। तो दोस्तों ये हमने लिंक को पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको हमने पेस्ट तो कर दिया। पेस्ट करने के बाद में यहाँ पे आपको पब्लिक लिखा हुआ मिलेगा, तो वो पब्लिक पे क्लिक कर देना। पब्लिक पे क्लिक करने के बाद में अभी हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे जो क्लिक किया, अभी हमारे पास अपना यूट्यूब चैनल ओपन हो गया। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, अभी ऐड हुआ कि नहीं हुआ हमारा लिंक वो देखना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में अबाउट में क्लिक करेंगे। अबाउट में क्लिक करेंगे तो आप देख लीजिए यहाँ पे मेरा जो Instagram का लिंक ऐड हो गया है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपने Instagram का लिंक अपने YouTube channel में ऐड कर सकते हो। अगर कोई आपके YouTube channel के अबाउट में आएगा और यहाँ से भी कोई इस लिंक को क्लिक करेगा तो आपके इस पे चला जाएगा डायरेक्ट Instagram पे और आपको फॉलो कर सकता है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को प्रेस ज़रूर कर लेने का, ताकि आगे भी इस प्रकार की वीडियो आपको सबसे पहले मिले देखने को। तो दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।